नमस्कार साथियों प्रत्रम चणड़का चुनाप उत्रप्रदेश में आगरा से सुरू होगा आगरा के साथ और भी जिले हैं प्रतियासी लगातार परचार कर रहे हैं कैसा माहौल है परचार करने के दोरान मेरे साथ महिश कुमार जाटब है जो की रालोद और सपा के समर्थन है मेरे साथ मेरे साथ सामने कोई भी प्रत्यासी मुकाबले पर नहीं टेक पा रहा है मैं आपको विश्वास दिलारता हूं योगी जी आयते आगरा और बात की जाए फटेबुर सीकरी विधान सवा की उनका कहना था कि जो जाट हैं वो हमारे साथ हैं और लोगदल और सपार की घट्वंद्ण के प्रत्यासी उत्तरी विधान सवा आपकी है कि नमदी आगरा ग्रामीर है अगर बात की जाये तो कैसे समर्थन मेरे साथ में जनता से मंगते हैं तो किसकी उपर मंगते हैं विकास के उपर मांगते हैं या नहीं विकास के उपर जो भारती जनता पाइटी का पांच साल का जो कोशासन रहा उससे लोग नाराज है और लोगों को उम्मीद की किरन जाग रही है मानि अखले सियादव जी मानि जैन चौदरी जी में वो चाहते हैं कि उत्तरप्रदेश को अपने आपको भी खुल बना बना झाये और हम अमन ऑचले जिया ने जैन हो जब योगी जी आये ते तुन्होंने अकलेश यादब पर काफी निशाना साधा लेकिन जैन चौधरी की जी को इग्नोर कर दिया क्या कहेंगे इस पर देखिए उनको पता है योगी जो कोई पता है मोधी जी कोई पता है मिस्ताली कुई पता है कि हमारा मैं यह्या ला मुक्रा गठोशा जी है जो पर देद ने लिया बीजेपी का जो प्रत्यासी है वो यहां का है नहीं अमेरिका की रहने वाली है यह लोग अमेरिका थो रहे जाएंगे इनको तो जमीन के लेकिन उनका पासपोर्ट तो इंडियन है कैसे अमेरिका की ने देखिए मेरी वास सुनिये जिस समय वह महामहीम राजपाल है जो इनके साथ लगातार चुना प्रचार में है क्या नम है मेरा डॉक्टर सतींद्रियादफ क्या लग रहा है आपको इस बार गहमीर विधान सभा का बड़ा महत्पूर्ण चुनाव है क्योंकि पूर्व राजपाल मैदान में है यहां जो पुराना चौदरी साब के समय पर मिल रहा है और यह बहुत बड़ी जीत से जीते हैंगे चुनाव प्रचार लगातार जारी है जब आप जनता की बीच में जाते हैं तो जनता की मूलभूत क्या परिशानिया नजर आ रहे हैं आपको जो पांस साल में नहीं हुए जनता की पांस साल की जो मूलभूत परि रोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है मुद्दों से ये पूरा उत्तरपदेश पटा पड़ा है सरकार ने सिर्फ लोगों को कहीं एक ऐसे मुद्दे पर लाके हमेशां रोकने की कोशिश की है जो इस वार उत्तरपदेश वहां रोक नहीं रहा है मुद्दों की बात कर रहा है जीनियन मुद्दों पर काम करने की बात कर रहा है रोजगार माग रहा है सडके माग रहा है विकास पूछ रहा है इनसे आये हुए व्रस्ता चार पर जो इन्होंने कहा उनका जवाब माग रहा है 15 लाक रुपे का हिसाब माग रहा है किसान भसलो पात मिलानी even रही है ये साब सुतला पश्चिमी उत्तर प्रदेश चो लहर आ रही है निकल के उस लेहर को बीजे-पी कहीं रोक नहीं पा रहे हाी कहीं निकल नहीं पा रहे ही इसलिए इनके पास औुल जूल वात हैं और बाकी चीजहों के लाभा कोई बचा है महीज जाटव यहां ग्रामीर से प्रत्यासी है और डेफिनिटनी जो आप बात कर रहे हैं कि यहां मुद्दे जो है यहां 65,000 प्लस 70,000 का मुकाबला है 65,000 प्लस 70,000 लगबग 1,500,000 बोट होता है 1,500,000 बोट प्लस अधर्स मिला के बीजेपी कहीं नहीं टिक रही है और इस बहाम में आप जहां भी जाएंगे गाउं मीडिया से हैं आप जानते हैं सारी चीजें आप जाएंगे देखेंगे कहीं सिंगल अगर कोई विरादरी ऐसी हो जो अबाज गठवंदन के नाम की ना लगा रही हो विकास की आवाज ना लगा रही हो और अखली श्यादव को मुख्यमंत्री के तौर पर न देख रही हो आपको कोई सिंगल गाउं अच्छूता नहीं मिलेगा हम भी तमाम निसादों के और किसवां गाम माना जाएंग अतर्प्रदेश के बनेंगे एक और बात बताना हुआ जैन चोंधरी जी कंडिक्टीश I'm बनेंगे चाहता हूं इसी आपके चैनल के माध्यां से के उत्तर प्रदेश के अंदर राष्टी लोगदल तीसरे नंबर की पाइटी बनने जा रहा है और मैं एक बहुत मेहत्पून बात पता हुआ कि मल मैं कल सुनारी गाउं में गया और दो लोग पती पतनी भार निकले और अनाज लेकर के आए और उन्होंने मुझसे कहा मेरे उपर आरती की मेरा तिलक किया और फिर बोले कि यह मैं अनाज दे रही हूं और अखले स्यादव जी मानी जै अब है इनका साब तोर पे कहना है एक बड़ा दावा इनोंने कर दिया है कि जोयन चौधरी डिप्टी सीम बन रहे हैं अब देखना होगा दस मार्च को यह जन तक क्या गोल खिलाती है जैकनी 24-7 के लिए आगरा से एकबाल खान